Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे रियल एस्टेट वाले स्टॉक्स की। यानी कि आपने देखा होगा रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी, कमर्शियल प्रॉपर्टी, ये जो डेवलपमेंट का काम करते हैं रियल एस्टेट सेक्टर में, उन कंपनीज के बारे में बात करेंगे। बड़े मूव, देखिए जब भी रियल एस्टेट के स्टॉक्स की बात होती है तो बड़े नाम आपको पता ही हैं, डीएलएफ, गोदरेज प्रॉपर्टी, लेकिन छोटे नाम भी इस सेगमेंट में बहुत हैं। क्या कभी आपने उन स्टॉक्स को देखा है, उनके प्राइस एक्शन, उनमें क्या प्राइस एक्शन चल रहा है, उनको समझने की कोशिश की है? ठीक है, हमेशा जब सेक्टर स्पेसिफिक मूवमेंट आता है तो एक तरीके के स्टॉक्स कोई लेट तो कोई आगे रैलीज देते हैं। रिसेंटली हमने बात करी थी फार्मा, जो कि मार्च एंड से लेके मैं कहूंगा मिड ऑफ मार्च से लेके बहुत ही बेहतरीन रैली सबसे आगे आगे आके मूव देना स्टार्ट किया, चाहे वो न्यूलैंड लैब हो, चाहे वो लिंकन फार्मा हो, चाहे वो ग्लैनमार्क फार्मा हो, बहुत ही बेहतरीन रैलीज फार्मा के इन प्लेयर्स ने दी थी। रियल एस्टेट सेक्टर के स्टॉक्स को भी देखेंगे, समझेंगे। हम कुछ स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे, बाकी स्टॉक्स को आप अपने एंड पे एनालाइज करोगे और समझोगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक कर। जी हाँ, रियल एस्टेट जैसा मैंने आपको कहा कि बड़े नाम कौन से हैं इसमें, डीएलएफ, गोदरेज प्रॉपर्टीज, लेकिन और कौन से नाम हैं जरा देखिए, और कौन से नाम है, ये आपके सामने जो वीडियोज आ रहे हैं उनका कुछ कारण है। देखिए Phoenix Mills Ltd, अभी रिसेंटली हमने बात करी थी टीएनपीएल के आवरली चार्ट में किस तरीके से साइकिल स्टार्ट होती है, फिर एक बढ़िया रैली आपको देखने को मिलती है। देखिए कितनी बेहतरीन ये साइकिल है। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं फिनिक्स मिल, जरा देखिए, जरा ध्यान से समझने की कोशिश करना। ये इसका आवरली चार्ट है। आवरली चार्ट में बहुत टाइम से ये अप डाउन अप डाउन का खेल खेल रहा है, लेकिन धीरे धीरे अब वो पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी। धीरे धीरे मैं कहूँगा ये कंसोलिडेशन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट थी और एक पॉजिटिविटी साइकिल तो ऑलरेडी स्टार्टेड है, पॉजिटिविटी की दरकार। इनिशियल टारगेट जोन क्या ये पार कर पाएगा 1600 का टारगेट, जो कि करंट लेवल से आपको लग रहा होगा काफी दूर, लेकिन अगर आप ठीक इसी की जगह पे इस ग्रुप के टॉप के स्टॉक डीएलएफ, गोदरेज प्रॉपर्टी उनको देखोगे तो वो यहाँ पे पहुंचने के कगार पे हैं, लेकिन अभी ये स्टार्ट हो रहे हैं। ये तो एक स्टॉक हो गया जिसके हमने बारे में बात करी, फिनिक्स मिल। लेकिन अब इसी को छोटे टाइम फ्रेम पे देख, थोड़ा बड़े टाइम फ्रेम पे हमने आवरली पे तो देखा, अब जरा ये देखिए ये डेली टाइम फ्रेम का चार्ट।
आपको क्या यार वाह ये तो पॉजिटिविटी दिख रही है, एकदम प्राइस जो है वो मूव स्टार्ट कर रहा है। अब देखिए ये मूव को देख सकते हो आप, और मूव का मैं स्टार्टिंग पॉइंट कहूँगा ये वापसी यहाँ पे। अब साथ के साथ जब हम आवरली पे देख रहे हैं, अगर आप इसको देखोगे धीरे धीरे करके ये चीज़ें ऊपर जाएंगी तो डेली की भी साइकिल जो है स्टार्ट होती हुई आपको देखने को मिलेंगी। तो ये लेवल है, यहाँ पे आप हल्के फुल्के कंसोलिडेशन करेक्शन उम्मीद करेंगे और रैली की उम्मीद करेंगे। देखिए तो ये कौन सा स्टॉक है, फिनिक्स मिल। अगर आप इसके और छोटे टाइम फ्रेम पे जाओ तो आप इसके और चार्ट को देख सकते हो, जैसे वीकली की करेक्शन को देख सकते हो। लेकिन यहीं तक सीमित नहीं रहेंगे, अभी और स्टॉक्स की तरफ चलते हैं। चलते हैं जरा Oberoi Realty Ltd, इसके बारे में बात करेंगे। मैक्रोटेक लिमिटेड यानी कि लोधा डेवलपर्स, इसके बारे में बात करेंगे। लोधा डेवलपर्स अपने आप में बड़ा स्टॉक है जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 45,000 करोड़ का है। फिनिक्स मिल्स देखिए 25,000 करोड़, Oberoi Realty देखिए 33,000 करोड़। ये छोटे स्टॉक नहीं, बड़े स्टॉक्स में इनको कहूंगा। तो चलिए लोधा को देखते हैं पहले। ये देखिए यही कंसोलिडेशन की तो हम बात कर रहे थे अभी रिसेंटली हमने इसको कहाँ पे देखिए एमआरपीएल की बात करी थी हमने, और यहाँ पे बात करी थी तमिलनाडु पेट्रो प्रोडक्ट की बात करी थी, और यहाँ पे ये देखिए ग्लेनमार्क फार्मा इस तरीके से सिचुएशन दी, दी थी पहले। अब ये कंसोलिडेशन, जैसे हमने कहा आपको कि भाई ये जो स्टॉक्स हैं एक कैटेगरी के स्टॉक्स हैं, धीरे धीरे पॉजिटिविटी दिखा रहे हैं। अगर इन स्टॉक्स को आप ध्यान से देखो कि ये वॉल्यूम देखिए जब पिछली रैली आई थी, फिर देखिए फिर नीचे गया, फिर से वॉल्यूम बना, अब कंसोलिडेट कर रहा है नए वॉल्यूम के लिए। बिल्कुल एक रेंज है, बहुत इंपॉर्टेंट रेंज, वो भी 200 SMA के ऊपर आवरली पे। तो कभी भी लोधा डेवलपर्स बड़ी रैली के लिए, लेकिन इनिशियल टारगेट जो यही है हमारे पास 1100 की रेंज, अभी कहाँ है 950 की रेंज में है। तो चलिए डेली टाइम फ्रेम पे देखते हैं कैसी सिचुएशन है। डेली टाइम फ्रेम पे अगर आप देखोगे इसको तसल्ली से ध्यान से, तो ये मुझे सबसे बेहतरीन टाइम लगा, बहुत, बहुत ही बढ़िया वॉल्यूम लगा, और फिलहाल ये लो वॉल्यूम की करेक्शन चल रही है। तो आगे बहुत इंपॉर्टेंट टाइम, और अगर मैं पीक टारगेट की बात करूं तो 1500, क्या 1500 का टारगेट अचीव कर पाएगा? उससे पहले देखिए, उससे पहले देखिए, तो ये तीन जोन्स हमारे पास है। देखिए ये तीन जोन्स के लिए अगर सफ़र की बात करें तो भाई ये सफ़र कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल सकता है। लोधा डेवलपर्स, Macrotech Developers बहुत इंपॉर्टेंट। तो चलिए ये दूसरा स्टॉक था, और देखते हैं अभी Oberoi Realty को देखते हैं। देखिए Oberoi Realty को अगर आप देखो, जैसे मैंने आपको कहा ये बड़े बड़े स्टॉक्स है इस सेगमेंट के, इसके आवरली चार्ट पे देखिए पॉजिटिव सिचुएशन, लेकिन डेली टाइम फ्रेम पे देखते हैं कि कैसी सिचुएशन बन के आ रही है और किस तरीके से ओवरऑल। जैसा मैंने आपको कहा कि जो इस सेक्टर के बड़े स्टॉक्स हैं वो बिल्कुल आसमानों पे पहुंच रहे हैं, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि किस तरीके की डेली की सिचुएशन देखने को मिल रही है। एक अलग उम्मीद यहाँ पे देखने को मिल रही है, पॉजिटिविटी। लो पॉइंट एक बेस इस जोन में, बेस से धीरे धीरे वापस आता हुआ, और अब उम्मीद है एक बड़ी रैली की यहाँ पे। तो चलिए उम्मीद जरूर करेंगे यहाँ पे एक बड़ी रैली की, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपको कहूँगा ये जो स्टॉक्स हैं साइकिल है जो इनकी वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर आपको बैक टेस्ट करना है, जिसे हम बार-बार साइकिल के बारे में बात करते हैं, तो आप मार्च एंड से देख सकते हो। मार्च एंड मतलब 20 मार्च के बाद देखना स्टार्ट करना, स्टॉक्स की साइकिल स्टार्ट हो गई थी 15 मिनट, पंद्रह मार्च के बाद, 20 मार्च के बाद स्टार्ट होना स्टार्ट हो गई थी, लेकिन धीरे-धीरे करके इंडेक्सेस पे वो रिफ्लेक्ट होने लग गई थी। फिर निफ्टी की, बैंक निफ्टी की उनकी साइकिल स्टार्ट होने लग गई थी, और फिर देखिए फिर उसके बाद जो स्टॉक बचे कुचे थे उनकी साइकिल स्टार्ट होती रही, और वो आवरली चार्ट की साइकिल्स अगर आप देखोगे तो धीरे-धीरे स्टार्ट होती रही। अब धीरे-धीरे वो साइकिल अगर डेली में कमजोर थी तो डेली पे साइकिल आपको देखने को मिल सकती है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें ज़रूर है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट साइकिल स्टार्ट हुई, पॉजिटिविटी आपको देखने को मिली, और अब आपको रैलीज भी देखने को मिल रही हैं कई सारे स्टॉक्स में। तो अभी हमने बात करी, अ, रियल एस्टेट सेक्टर के 3 स्टॉक्स की। अगर आपको और डिटेल में देखना है तो आप देख सकते हो यहाँ पे, जैसे मैंने आपको कहा DLF and all peak पे पहुंच रहे हैं, ये भी उसी सेक्टर के स्टॉक से देख रहे हो, देख रहे हो इनको ये क-, किस लेवल पे है, ये और ऊपर यहाँ पे ब्रेकआउट के लिए तैयारी कर रहे हैं। डीएलएफ को देखोगे, अ, गोदरेज प्रॉपर्टीज को आप देख सकते हो, गोदरेज प्रॉपर्टीज को, और ये स्टॉक्स ये देखिए गोदरेज प्रॉपर्टीज का अगर आप यहाँ पे डेली चार्ट देखोगे तो ये, ये अभी भी स्टार्ट कर रहा है साइकिल को गोदरेज प्रॉपर्टीज, कहाँ पे 1320 के लेवल पे। और पिछली बार जब एक बेहतरीन रैली 2020 में इसने साइकिल स्टार्ट करी थी तो कितनी बड़ी रैली दी थी, सीधे 800 से 2400 तक की। अभी फिर से साइकिल स्टार्ट कर रहा है गोदरेज प्रॉपर्टीज, तो अगेन वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये रियल एस्टेट सेक्टर के स्टॉक्स हमने बात करें यहाँ पे, और आपके सामने एक नहीं बल्कि चार चार पांच पांच स्टॉक्स के बारे में बात करें। अगर और स्टॉक्स को आप देखोगे, जैसे प्रेस्टीज स्टेट है जो कि 19,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, ब्रिगेड एंटरप्राइजेज है 11,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, जीआर इंफ्रा है 9,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। ये देखिए कुछ रियल एस्टेट सेक्टर के स्टॉक्स को आप देख सकते हो, अपने एंड पे एनालाइज कर सकते हो। और फिलहाल वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आओगा और साइकिल्स की अंडरस्टैंडिंग आपको जरूर आ रही होगी समझ में। और साइकिल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, रिस्क मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, लर्निंग को हमेशा फोकस पर रखिए। और जब भी आपको टाइम मिलता है, प्राइस एक्शन की सीरीज आप, आपके लिए ऑलरेडी रेडी है, बस आपको Join Button पर क्लिक करना है, देखना है, और साथ ही साथ साइकिल को बेस पे लेके जो आपको प्रैक्टिस दी गई है 5000 स्टॉक्स पर मंथ का, उसको जरूर देखें। आपको जो है चीज़ें समझ में आएंगी, आप रिलेट कर पाओगे और प्रैक्टिस के साथ साथ। And thank you, thank you for watching the video.